कि वैलकम तूदी स्टाइलिश कोडर उमीदे कि आप सब बढ़िया होंगे आज का हमारे पास में कोश्चन है मिनिमूम फिलिप्स टू मेक ए और बी इक्वल टू सी एक लिट कोड का मीडियम लेवल का यह कोश्चन है अगर इस कोश्चन की डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं तो हमारे पास मैं लाइक एक डिस्क्रिप्शन की वन होगा जिसके अंदर थ्री पोजिट्व नंबर सोंगे ए बी सी करके ठीक है तो इन एबी सी के अंदर अपने पास जो यह एंड बी होगा अपने को इसके अंदर लाइक और ऑपरेटर को परफॉर्म करना है ठीक है और को परफॉर्म किया इससे हमारे पास मैं लाइक कुछ एकस रिजल्ट आया ठीक है यह एकस रिजल्ट आया इस एकस रिजल्ट को हमको कंपेर करना पड़ेगा इस सी के साथ ठीक है इस सी के साथ जो भी इसका बाइनेरी नंबर होगा मतलब एकस हमारे पास बना इसका बाइन ठीक है तो ये तो होगी question की बात अगर इसको थोड़ा और deep में समझते तो इसकी example की बात करते हैं तो first example में यहां देखो हमारे पास a की वेल्यू क्या given है यहां पर हमारे पास a की वेल्यू है 2 B की value is 6 और हमको like answer क्या चाहिए 5 चाहिए ठीक है तो like अपन इसके अंदर add करते हैं किसको 2 plus 6 को add करते हैं तो हमारे पास मैं answer कितना बनता है 8 बनता है ठीक है हमको answer कितना चाहिए तो 5 चाहिए था ठीक है तो like अगर अपन compare करते हैं कि मैं पास जो 8 का जो binary होता है वो क्या होता है 1 ठीक है 1, 0, 0 and 0 करके यह हमारे पास 8 का binary होता है और 5 का binary हो रहा होता है हमाई पास में 1, 0 and 1 करके ठीक है तो means हमको क्या करना है इस 8 को convert करना है तो हमको पास जो 8 का binary है उसके अंदर अपने को bits को flip करना है तो हम flip कैसे कर सकते हैं तो हमाइँ पास में अगर 1 है तो हम 1 को 0 बना सकते हैं और 0 को हम 1 कर सकते हैं ठीक है यह दो जिरो से में ठीक है और इस बीट को भी चेंज करना है मेंस टोटल कितनी बीट को मुझे चेंज करना पड़ेगा इसमें मुझे चेंज करना पड़ेगा टोटल तीन बीट को तो चेंज करना पड़ेगा so मेरा answer क्या हो जाएगा यहां पे तीन आंसर हो जाएगा ठीक है अब बात करते है example second की तो यहां पर मेरे पास क्या Give-one है four to four का binary होता है मेरे पास में four का binary अगर बा देखे तो हमाँ पास क्या होता है one zero and zero ठीक है दोनों का addition कराते तो इसका binary क्या निकलता है हमारे पास में 110 करके ठीक है तो means मेरे पाल जो output आया है वो है 110 इसके अंदर मुझे कितने bits को change करना पड़ेगा means first bit 11 same second 11 same last वाला जो bit is zero and one ये मेरे पास unchanged है तो मुझे सिर्फ एक bit को change करना पड़ेगा और ये ये तो हो गई example की बात I think आपको समझ भी आगया होगा कि हम वो कैसे perform करना क्या question के अंदर करना है ठीक है बात करते हैं इसकी solution approach की तो like हम इसमें करेंगे कैसे तो like मेरे पास जो ये a है ठीक है और यहाँ पर होता है मेरे पास b और like मुझे जो output चाहिए वो c होना चाहिए ठीक है तो means अगर यहाँ पर आप देखो कि मेरे पार जो a का बाइनरी नंबर हो बदू का जो बाइनरी नंबर होता है वो क्या होता है चाहिए जब last bit के through अगर अपन देखते तो मुझे last में यहाँ पर चाहिए one ठीक है तो like अगर one चाहिए तो one के लिए मेरे पास जो a b होने चाहिए वो क्या होने चाहिए a और b के बीच में अगर अपन और operation पर्फर्म करने हैं तो और का basically मतलब क्या होता है कि अगर हम 0 प्लस वन करवाते हैं तो हमारे पास में बाइन आता है ठीक है 1 प्लस जीरो कर आएंगे तो हमारे पास में क्या आएगा 1 आएगा अगर हम 1 प्लस यहां पर 1 करवाते हैं तो हमारे पास में क्या आएगा 10 आएगा ठीक है यह हमारे पास में और इसका अगर अपन और लेते हैं बैसिकली वह एडिशन करवाते हैं ठीक है तो मीज अगर हमको इन दोनों कंडिशन में मिरका सब्सक्राइब ayud धीडेत्य कौई एक ट captive ऑन है तो लाइक तो लैक मेरे पास यहाँ पर интер कापड़ेगा की एक को चेंज करना है इน दोनों में से इसी को मैं डिजित पर जाता हूं मिन्स इस वाले डिजिट पैज आपर 110 है ठीक है अब मेरे को सी की जो रिक्वाइड कंडिशन है वो कितनी चाहिए मुझे सी की वो होनी चाहिए जीरो ठीक है अब यई और जीरो में तो है तो मेंस मुझे स्टेन को अगर बनाना है स्टेन वाली कंडिशन हमारे पास में हो रही है तो स्टेन को मुझे क्या करना है जीरो करना है तो मेंस मुझे इन दोनों बीट को क्या करना पड़ेगा इन दोनों बीट को मुझे जीरो बनाना पड़ेगा ठीक है अगर मेरे पास म तो यहां पर तू था तो मैं यहां पर कुछ भी नंबर नहीं करता हूं अब यहां पर देखो जीरो एंड वन और मुझे आपूट में यह वन ठीक है तो लाइक अगर इन दोनों समिशन देखो मेरे पास किया फर्स नंबर जीरो है और वन है तो में पास वन आ रहा है तो मेंस मुझे यहां पर कुछ भी परफॉर्म नहीं करना है तो मेंस मेरे पास जो इसके अंदर कितने बिट्स को मुझे स्वाप करना पड़ेगा इसमें मुझे तीन बिट्स को स्वाप करना पड़े तीन अपना आंसर हो जाएग ठीके तो लाइक आगर अपन इसको summarize करते हैं कि हम इसको कैसे approach कर रहोंगे तो हमारे पास में दो case बन सकते हैं ठीके पहला case होगा हमारे पास में C की value अगर last bit है उसकी 1 है ठीके अगर हमारे पास में दूसरा case होगा C की value क्या है 00 है ठीक है अब first अगर हम बात करते हैं C की value 1 है तो उस case में मेरे पास में क्या होना चाहिए A और B ये दोनों की value मेरे पास में क्या होना ही चाहिए कि इन दोनों की value मेरे पास में 0 हो एक की value मेरे पास में 0 हो और एक की value मेरे पास में 1 हो ठीक है इन यह दोनों होगी तब ही मैं यहां पर one gate कर सकता हूं ना ठीक है अगर इन दोनों की value like मैं इसको ऐसे करके बोल देता हूं कि मेरे पास अगर मैं इन दोनों की last bit को ऐसे करके लिखता हूं one cross लेता हूं अगर यह मेरे पास में zero आता है ठीक है तो it means कि यहां पर अपन क्या कर देते हैं इसको end कर देते हैं ठीक है तो like होगा क्या कि मेरे पास में इसका मतलब यह होता है कि हम इसकी last bit को operate कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं वह भी discuss कर लेते हैं क्योंकि हमारे पास में क्या है यहां पर दिया हुआ है यहां पर यहां पर कुछ है नहीं जीरो-जीरो में पर convert हो जाएगा तो means output क्या आएगा जीरो आएगा और in case मेरे पास में लाइक ऐसा होता कि मेरे पास में यह 0 की जगे क्या होता वन होता ठीक है यहां पर जैसे वन है और यह तो मेरे पास में बनती और यह जो आग्याली बीट है यहां पर कुछ भी नहीं है तो मेरे पास मे means में पास जो answer आ रहा हो था one ठीक है तो इसका मतलब यह होता है अगर हमारे पास में इन दोनों में से अगर यह दोनों condition को satisfy करती means दोनों के पास zero zero है ठीक है तो उस case में अपन क्या कर रहे होंगे उस case में अपन like एक बार में अपने जो भी answer होगा means हमको क्या करना है एक number को flip करना है ठीक है तो हम यह आप से flip करेंगे और इन अदर केस हमारे पास में क्या चाहिए हमको 0 चाहिए तो 0 की condition क्या थी कि हमारे पास में 0 कब कब आता है कि हमारे पास में like A और B दोनों क्या होने चाहिए 00 होने चाहिए ठीक है अगर हमारे पास में दोनों 11 होते तो means हमको इन दोनों bits को क्या करना पड़ेगा swap करना करते हैं थीक है यहां से अगर मेरे पास में in case मेरे पास like सब्सक्राइब करते हैं विए क्रोस वन तो यह कंडिशन अगर अपने रखी है यहां पे की वेल्यू कि है हमाई पास में 0 यहां की वैल्यू क्या जी जीर तो मिन्स हमाई पास में मुझे इन दोनों bits को swap करना है और in case मेरे पास में क्या होता है कि A0 है 1 है तो मुझे कितनी सिर्फ 1 bit को swap करना है अगर मेरे पास में 1 A1 है और यह 0 तो इस case में भी मुझे 1 bit को swap करना है ठीक है तो like हमारे पास में answer आ जाएंगे तो means हमारे पास में like एक number है अपने यहां पर एक करते कि A कोई number है अगर हमको इसको left में shift करना है तो हम like इस type के अगर इसको left में shift करना है तो हम ऐसे करके operators का use करते और यहां पर जो digit लिख देंगे उतनी digit यह swap होगा ठीक है और अगर हम यहां पर B को अगर ऐसे करके लिखते तो इसका जो number हो right में shift होगा तो assume करो मेरे पास जो A है वो कितना है two है ठीक है क्या number है one zero इसको मुझे एक bit राए आगे की तरफ shift करना है मतलब किसको एक step आगे ले जाना तो मेरे पास क्या होगा यह अभी zero position पर है ठीक है यह मेरे पास one है तो मुझे इसके like इस तरफ इसको इस तरफ भेजना है तो मेरे पास क्या हो जाएगा यह one zero और एक seven bits से रिमू होगी तो मेरे पास में बच जाएगा यहां पर one and one ऐसे करके अपन उसकी last डिजिस्ट को रिमू कर देंगे ठीक है और in case अगर future में कई दूसरी तरफ होता है यहां पर जितने two bits का shift होता रहेगा ऐसे करके चलता रहेगा ठीक है तो चलिए करते हैं इसको code में तो first में अपन यहां पर एक variable बना रहते हैं जो अपने answer को रखेगा तो int flips करवाएंगे तो अपने यहां पर flips का count रखते जीरो ठीक है अब हमको क्या करना है हमको लाइक जो हमारे पास में तीनों positive नंबर से उन तीनों की लास लास डिजिट तक जाना मींस हमारा जीरो से बड़ा नहीं रहता है तब तक अपने देखना है ठीक है तो वाइल मैं आप लिखता हूं कि मेरे पास जो ए है अगर यह doesn't equal to zero हो ठीक है या भी हमारा doesn't equal to zero हो ठीक है और जो मेरे पास c है वो भी मेरा doesn't equal to zero हो इन तीनों में से जो भी हमारा doesn't equal होगा तब तक यह चलेगा ठीक है तो हमारे पास में condition क्या बचती है हमारे पास में जो condition होगी वो यह होगी कि इफ कि मेरे पास में जो c है अगर रुख जो इसको अपने को ऐसे लिखना पड़ेगा ब्रेकेट में लेना पड़ेगा c and one अगर यह equal to equal to क्या होता है हमारे पास में one होता है ठीक है और दूसरी condition क्या हो जाएगी हमारे पास में else में कि जब c की जो last बीटे वह हमारे पास में zero होती है ठीक है तो means हमने इसमें लाइक क्या देखा था कि c अगर हमारे पास में one ने तो उस हमारे पास में जो B का अगर में last bit से one करवाता हूं अगर और यह भी मेरे पास क्या आता है 00 आता है तो इत मींस यह दोनों bit मेरे लिए क्या है 00 प्रोड्यूस कर रहे है तो मुझे यहां पर क्या करना पड़ेगा एक करना पड़ेगा ठीक है तो यहां से मेरे जो फ्लिप सोगा उसका काउंट वन करके इंक्रीज होगा ठीक है और एल्स कंडिशन में क्या होगा कि अगर हमारे पास में जो है जो लाइक सी की जो सी की जो लास्ट बीट हूँ कितनी है जीरो ठीक है तो उस ने दो के देखे थिए कि हमारे पास क्या हो एक पास दोनों 00 को चलर सो यह इसका क्या क्या करेंगा है जो हमारे पास में पी के एड़ के साथ ठीक है तो यह तो गया घ Lewis बाऊफ की बात ॉपी के लाला hero कि अधार अधार को इसको आगे की तरफ करना मृंस हमको राइट ऑप रीटेघा लगाना है तो एक वाइन थैक कई वन बीट के साथ ठीक है और अगे असाइन भी करेंगे फिर बी को भी अपने को सुरी अपने अपने लेट का यूज किया है अपने कोई नहीं निसा ही करा है तो ठीक है तो यहाँ पे अपने को इसको भी वन बीट आगे भेजना पड़ेगा और यहाँ पे अपने को को सी को भी आगे भेजना पड़ेगा ठीक है तो और इन दा लास्ट अपन यहां से रिटन कर रहे होंगे किसको फ्लिप्स को ठीक है तो हमारा कोड कम्प्लेट होगा है इसको रन कर लेते हैं कि अगे अगे लाइक हमने इसको असाइन करना भूल गए आप पर तो लेट्स असाइन भी करते हैं इसको एकवल टो ठीक है या साइन भी हो जाएगा अब ठीक है हमारे तीनों केस चल गए कर देते हैं इसको सम्मेट तो हमारा आज का कोड सक्सेश्फूल सम्मिट हो चुका है तो चलते हैं इसकी टाइम एड़ स्पेस कॉंप्लेक्सिटी की बात करते हैं तो लाइक अगर हम इसमें देखते हैं तो हमने आप पे एक वायल लूप का यूज किया है ठीक है यह वायल लूप हमारा कब तक करेगा ठीक है तो में मैं करता हूँ कि जो भी नंबर से लाइक एन टाइंस मेरा यह लूप चलने वाला इस डिपेंड्स कर रहा होगा मेरे एवी सीप ठीक है तो मेरे पास टाइम कॉंपलेक्सिटी हो रही होगी वह कितनी हो जाएगी ओं करके निकलेगी इस वाइल लूप की और इस पेस कॉंपलेक्सिटी की अगर अपन बात करते हैं तो हमने कोई एडिशनल इस पेस तो यूज करा नहीं हमने आप एक फ्लिप बना है जो कि हमने सिर्फ यह पर वैरियबल डिक्लियर किया ठीक है तो इट मिस्टो मेरे इस कोड की टाइम इंड स्पेस कॉंपलेक्सि झाल